क्या आप एक web designer हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के इचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए हैं. इस वीडियो में, हम आपको Australia में web designer के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं. इस वीडियो को English में देखने के ये आप description में दिये गए link पर click करें. थेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया immigration information channel A to Z immigration updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत है. Australia में professionals के लिए skills और career scope पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजर हैं. इस वीडियो में हम web designer से एक Australia employer की job profile से संबंधित अपक्षाओं के बारे में जानेंगे. हम web designer के लिए उप्यूक तून industry sectors को देखेंगे. यहां web designer को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अफसर प्राप्थ हो सकते हैं. हम web designer के profile पर Australia में काम करने के लिए new term education और experience की जरूरतों को भी देखेंगे. हम यह भी देखेंगे कि आपके profile के लिए skill, level, license और registration की क्या जरूरते हैं. हम web designer के profile पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio और मुख्या पर भी चर्चा करेंगे. Current job openings, पिछले 5 सालों का analysis, future expectations और career scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे. हम web designer के ओसतन सापताहिक work hours और wage rate या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे. वीडियो के end में, हम आपको अलग-अलग visa options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, permanent residency पाने, और इस profile पर Australia में पढ़ाई करने के visa options. तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंध तक हमारे साथ बने रहे. अब आपका और समय न लेते हुए आए शुरू करते हैं. चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके profile description पे. आस्ट्रेलिया में हर व्यवसाय के लिए एक सपश्ट तथा सुलजा हुआ profile description बनाया गया है जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है. इस code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation या ANZSCO code कहा जाता है. यह ANZSCO code आपको किसी भी profession में आपकी जिम्मेदारियां तथा job role के बारे में जानकारी देता है. आस्ट्रेलिया की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in Codes के रिचता है. और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है. तो चलिए अब आपके व्यवसाई के ANZSCO profile definition के बारे में जानते हैं. वेब डिजाइनर के profile का ANZSCO code 232414 है. ABS के ओरिजिनल content की authenticity को बरकरार रखने के लिए, profile description और कुछ दूसरे तथियों को. हम यहां इंग्लिश भाषा में ही देखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे. Web designer plans, designs, develops and prepares information for internet publication with particular emphasis on the user interface, ease of navigation and location of information using text, pictures, animation, sound, colors, layout and data sources to deliver information tailored to an intended audience and purpose. Australia में ऐसे बहुत से इंडस्ट्री सेक्टर्ज हैं जहां आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छी अवसर हैं. आएए एक बार कुछ जरूरी job sectors और इंडस्ट्रीज पर नजर डालते हैं. Web designer के profile पर काम करने वाले ज्यादातर candidates मुख्य रूप से professional, scientific और technical services, manufacturing और information, media और telecommunications में कार्यरत हैं. आस्ट्रेलिया में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं. और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है. एक web designer के profile पर काम करने के लिए आपके पास bachelor degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है और web designer का skill level एक है, Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रूप के job level में bachelor degree और higher qualification की जरूरत होती है. इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगहा पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है. अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की जरूरत भी हो सकती है. अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो, आपको migration skills assessment की जरूरत रहती है. जो आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरूरत की जाती है. हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग जरूरते होती है. अगर आप web designer के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो, आपको एक वर्ष experience की जरूरत है. यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि experience की ये requirement सिर्फ skill assessment के लिए मान्य है, परंतु employees की job के लिए experience requirement इस से अलग हो सकती है. आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किसुम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है. Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का main age group 25 से 34 वर्ष है और औसतन आयू 35 साल है. जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा ratio काम के हिसाब से अलग-अलग होती है. तो आईए अब आपके profile में पूरुश तथा महिलाओं की gender ratio पर नजर डालते हैं. वेब डिजाइनर में महिलाओं का 43.5 प्रतिशत हिस्सा है. औस्ट्रेलिया में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers फुल टाइम या पार्ट टाइम बेसेज पर काम करते हैं. फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफ़ते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है. अगर हम आपके profile की बात करें तो, वेब डिजाइनर के profile के 43.5 लोग फुल टाइम काम करते हैं. इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफ़ते में एवरेज काम करने का टाइम 49.4 घंटे हैं. जोब ओपनिंग्स की गिंती, कम्पनी टर्नोवर और एम्पलोईमेंट ग्रोथ के उपर निर्भर करती है. पिछले 5 सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपैक्टिड जोब ओपनिंग्स 25,000 एक से 50,000 के बीच हैं. वेब डिजाइन के केस में यह गिंती औसत सत्र से उपर पर है. ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी वृद्धी दर प्राप्ट कर सकता है. आस्ट्रेलिया में कुछ ऐसे काम है जहां एप्लिकेंट्स को अपने प्रोफाइल से जुड़े लाइसेंसिंग बॉडी से लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत होती है. अगर हम वेब डिजाइनर के प्रोफाइल की बात करें तो इस प्रोफाइल के लिए हमें लाइसेंस तथा रेजिस्ट्रेशन की कुछ केसेंस में ज़रूरत नहीं है. अब हम सबसे महत्वपून फाक्टर एवरेज वीकली अर्निंग को स्टडी करेंगे. अस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की औसतन सापताहिक आए 1300 AUD है. ABS के हालिया सवे के मुताबिक, वेब डिजाइनर का औसतन सापताहिक वेतन टैक्स डिड़क्शन से पहले 1280 AUD है. जिसमें से आपके सालरी स्लाब के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है. अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application File करना चाहते हैं तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Scale Assessment है. इसके अलावा कुछ केसेज में, जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आम तोर पर Migration Scale Assessment के Positive Result की जरूरत होती है. आस्ट्रेलिया में विभिन प्रोफाइल काटेगरीज के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं. वेब डिजाइनर के लिए Migration Scale Assessment, Vocational Education and Training Assessment Services, VETASESS के द्वारा की जाती है. अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अप्लाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे. हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे. यहां आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शिन्स को देख सकते हैं. लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सबस्क्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें. क्रिप्या अभी इस चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वर्ष के अंग तक 50,000 सबस्क्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें. हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के पी आर प्रोसेस और विज़ा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे. इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं. क्या आप आस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अप्लाइन करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल आस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाइ करना चाहते हैं, तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शिन्स धू अपना बायोडिता तथा रिज्यूम तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आस्ट्रेलियन इंप्लॉयर वास्तव में आपसे क्या एक्सपेक करता है, एक अच्छी तरह से तयार किया गया रिज्यूम रिक्रूटर का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमी द्वारों से श्रेश्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशा की वर्ड्स और कुछ छोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम रिज्यूम को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक प्रफेशनल ऑस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम तयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी ए जोब एक्टिव नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्वव्यापी सेवा दी है, अपने डेडिकेटट पॉर्टल www.jobsurch.gov.au के जरिए, जोब एक्टिव, एम्प्लॉयर्स और जोब्स ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है, बिना किसी फीके ये आपके उप्यूक्त अवसर खोजने के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं, अद्जून, करियर वान, करियर जैट, और इंडीड ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में ओनलाइन नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है, इसके इलावा टॉप 15 जॉब पोर्ट के बारे में संक्षेप में जानेगे, औस्ट्रेलिया में, बहुत से पाथवे प्रोग्राम्स और वीजा सब्क्लासे हैं, जिनके जरिये एक प्रोफेशनल ऑस्ट्रेलिया में, वर्क पर्मिट या पर्मनेंट रेजिदेंसी पा सकता है, इन वीजा सब्क्लासे को मुख्य से निमनलिखित काटेगरीज में डिवाइट किया गया है जो है Skilled Migration Visas, Subclass 189 यो की पर्मानेंट रेजिदेंसी पाने की डाइरेक्ट सबक्लास है State या Regional Nomination Visas, Subclass 190 और 491 यो स्टेट नॉमिनेशन के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं Permanent Residence, Skilled Regional, Visa, Subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं Employer Sponsored Visas, Subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employees से सीधी Sponsorship या Nomination के थ्रू PR तथा वक्परमिट प्राप्ट कर सकते हैं Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visas, Subclass 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी innovative idea यो की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा वक्परमिट प्राप्ट कर सकते हैं कुछ specific targeted sectors के लिए Global Talent Visa और Subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्क प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्द तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि web designer के profile के लिए कौन से visa supplies से इस खुले हैं तो आप description में दिये गए link पर click करें आप web designer के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Web Designer है इस सीरीज में आपको web designer के लिए permanent residency file करने की step by step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में study और settle होने के लिए उपलब्ध visa विकल्प और visa sub categories हैं तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लत देखते हैं अगर आप एक student है और web designer बनना चाहते हैं तो Australia पढ़ाई और settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक student, subclass 500 के तहट अपना study visa फाइल कर सकता है हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और subclass 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है जिसे post study work visa कहा जाता है अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर click करके expert advice ले सकते हैं इस video के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है अगर अब तक की video और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपया हमारे channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं साथ ही इस video को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूचताच करना चाहते हैं तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं हमारे माहिर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे